Hi, this is Ankit Tiwari और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel motivation for all.
Hello friends, आज का ये वीडियो WAITING कैंडिडेट्स के लिए स्पेशली बना रहा हूँ, जिसमें हम ये देखेंगे कि कितने दिनों में एक सीट को वैकेंट declare कर दिया जाता है, क्या पूरा प्रोसेस होता है। तो एक वेस्टर्न रेलवे की तरफ से एक नोटिस आया है जिसमें डिवीजन अलॉटमेंट जो गोरखपुर के कैंडिडेट्स को वेस्टर्न रेलवे भेजा गया था, तो उसमें इनका डिवीजन अलॉट किया गया, ये भावनगर का है। तो भावनगर में डिवीजन अलॉटमेंट हुआ है, साथ में पूरा का पूरा डिटेल समझाया गया है। शुरुआत में तो ये इनका डिटेल दिया हुआ है कि जो भी गोरखपुर से लड़के गए हैं, लेकिन हमें इससे नहीं मतलब है। हम नीचे बात करेंगे, जो गोरखपुर के स्टूडेंट्स हैं वो जाके देख सकते हैं Official वेबसाइट पे। राजकोट, भावनगर, अहमदाबाद, बड़ोदरा और मुंबई सेंट्रल, इन सभी डिवीजन्स में उनको डिवीजन अलॉटमेंट दिया गया है। वो पूरा लिस्ट वहाँ पे अपडेट हो चुका है। एनएफआर का भी बहुत जल्दी आएगा, आएगा तो देखूंगा, मैं कोशिश करूंगा उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊं। लेकिन ये WAITING के लिए स्पेशल मैं बना रहा हूं कि कितने दिनों में सीट को वैकेंट declare किया जाता है। तो ये सारा का सारा देखेंगे। देखिए स्टार्टिंग में ही लिख दिया गया है, if the above candidates is not appointed the reason should be advised to this office and application be returned to this office against non-materialization in the enclosed format within 110 days of allotment. The following necessary documents shall be sent to the office along with their RRB dossiers. तो जो भी डोजियर्स गए हुए हैं स्टूडेंट्स के, उसमें से जो भी नॉन टर्नअप होते हैं उन सभी का डाटा विद इन 110 डेज, मतलब 110 दिनों में वापस भेजना होता है। मतलब ये समझिए कि 110 दिन के अंदर आपको सारा का सारा जो भी 2-3 बार अपॉइंटमेंट भेजना होता है वो भेज के और सीट को वैकेंट declare कर देना है, अगर जो भी स्टूडेंट्स ज्वाइनिंग नहीं करना चाहते हैं तो। इसके साथ साथ क्या भेजना होता है, कॉपी ऑफ कॉल लेटर्स पहला पॉइंट है, copy of call letter of letter of appointment and 2 reminder letters. जो दो रिमाइंडर लेटर भेजा जाता है, सबसे पहले तो एक ज्वाइनिंग लेटर जाता है, ज्वाइनिंग लेटर के बाद दो बार रिमाइंडर लेटर भी भेजा जाता है। ये सारा ड्यूरेशन 3 महीने का होता है, पूरा 110 दिन यहाँ पे कंप्लीट लिखा हुआ है, 3 महीने से थोड़ा सा ज़्यादा। दूसरा पॉइंट देख लीजिए, द एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट और proof of sending letters from the postal. इनमें ये भी सबूत दिखाना पड़ता है कि हाँ हमने लेटर्स जो है स्टूडेंट्स को भेजा है। तीस, इसके अलावा है department in case acknowledgement is not available of all the letters and reminders issue to the candidates. तो ये डिपार्ट मतलब वो अपनी तरफ से कुछ प्रोवाइड करेंगे अगर ये रिसिप्ट वगैरह नहीं है तो। तीसरा पॉइंट है letter of cancellation of candidature in case of unwillingness and its acknowledgement. मतलब अगर वो खुद से ये चाहता है कि वो इस पोस्ट के लिए ज्वाइन नहीं करना चाहता है तो उससे एक लेटर लिखवाना है और उसमें जो वो declare करेगा कि हाँ मैं अपने इच्छा से, स्वयं की इच्छा से इस पोस्ट पे ज्वाइन नहीं करना चाहता हूँ, और अपना सिग्नेचर और सब करके देगा, तो वो लेटर डोजियर के साथ भेजना होता है। चौथा है copy of letters of unwillingness submitted by the candidate. जो कैंडिडेट ने सबमिट किया है वो सारा का सारा, और इसको जो है वेरीफाई जो करेंगे वो एपीओ डीपीओ वगैरह हैं, ये इसको वेरीफाई करके और ये उसका भेजेंगे।
पांचवा पॉइंट है, in case of candidates not reporting for training after completion of pre recruitment formalities, copy of termination letter along with acknowledgement may be submitted. मतलब वो शुरुआती दौर में तो अपना जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है डिवीजन में, वहाँ पे तो वो चले गए, लेकिन वो जब ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है वहाँ पे नहीं गए। तो उस समय में क्या करना है कि उनके कैंडिडेचर को कैंसिल करने का लेटर तैयार करना है और उस लेटर को डोजियर के साथ भेजना होता है, आ, वो एक्नॉलेजमेंट तैयार करके भेजना होता है। छठा है, the covering letter of non materialization should bear senior DPO DPO's signature and advise if the workshop required the replacement against the non materialize candidates. मतलब एक पूरा का पूरा ये नॉन मटेरियलाइजेशन का एक लिस्ट तैयार होता है, तो वो पूरा का पूरा लिस्ट तैयार करके और कवर में वो पूरा डिटेल उनको प्रोवाइड करना है कि हमारे पास जैसे कि मान लीजिए सौ चाहिए डिमांड थे तो सौ में से हमारे पास अस्सी आए, बीस नहीं आए, तो वो सारा का सारा डिटेल करके उनको भेजना होता है। साथ में ये भी डिमांड करना होता है कि उनको रिप्लेसमेंट उनकी जगह पर चाहिए या नहीं चाहिए। अगर रिप्लेसमेंट चाहिए होता है तो आरआरबी उसके लिए रिप्लेसमेंट प्रोवाइड कर देता है। तो ये सारा का सारा आपने देख लिया होगा और आपको समझ में आ गया होगा। तो टोटल 110 दिन का टाइम ड्यूरेशन होता है और जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो ये परेशान हो रहे हैं तो परेशान नहीं होना है, एक बार फाइनल जो है इनका प्रोसेस कंप्लीट होने दीजिए। जितने भी ALP TECHNICIAN के स्टूडेंट हैं, प्रोसेस जब कंप्लीट हो जाएगा रिपोर्टिंग का, उसके बाद 110 दिन मतलब टोटल ये टाइम होता है। जैसे उन्होंने भेज दिया उसके बाद दो रिमाइंडर और भेजना होता है, पहला ज्वाइनिंग लेटर, उसके बाद दो रिमाइंडर। दोनों रिमाइंडर के बाद भी वो स्टूडेंट अगर नहीं आता है उसके बाद उस सीट को वैकेंट declare कर दिया जाता है। अगर उससे पहले कोई स्टूडेंट, जैसे कि मान लीजिए पहला ही कॉल लेटर उसको भेजा और उसने रिप्लाई दे दिया कि नहीं सर मैं ज्वाइन नहीं करना चाहता हूँ, तो वो टाइम से पहले ही सीट वैकेंट declare कर जाता है। मतलब मैक्सिमम 110 दिन और मिनिमम स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना जल्दी खुद बता दे कि हाँ मैं ज्वाइन नहीं करना चाहता हूँ। तो ये सारा का सारा पूरा कंप्लीट डिटेल था। अब मेरे हिसाब से आप लोगों को सभी को समझ में आ गया होगा कि कितना टाइम लगना चाहिए रिप्लेसमेंट आने में। आप सभी इतना देखते रहिएगा कि आपकी कैटेगरी का फाइनल रिपोर्टिंग होना कब कंप्लीट हो रहा है, उसके बाद 110 दिन और उसमें ऐड कीजिएगा, अप्रॉक्स तीन महीने, 110 दिन छोड़िए, लगभग तीन महीने ऐड कीजिएगा उसमें। उसके बाद एक जो डेट आएगा उसी डेट में समझिएगा कि आपका डाटा आपके हेडक्वार्टर तक पहुंच गया है। उसके दो से तीन महीने बाद वो हेडक्वार्टर से बोर्ड आता है और बोर्ड फिर जो है उसके अगेंस्ट जो है रिप्लेसमेंट पैनल देता है। तो ये पूरा प्रोसेस था और ये पूरा डेट और पूरा INFORMATION था, ये आप पूरा समझ गए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।